ओम्शेंद। भक्ति शास्त्र में आदी शंकराचार्य के एक शिष्य की कहानी का वर्नन है। ये शिष्य जो था वो विष्णु के दस अउतारों में से नरसिंग अउतार का भगत था। और उसकी उतकट इच्छा थी कि वो नरसिंग भगवान को देखे, उनका साक्षातकार करे। और इसी लक्ष से ये भक्त सब छोड़कर वन की ओर चला गया। और तपस्या करने लगा ध्यान। एक आंत जंगल और उसमें ये भक्त, ये शिश्य। सुबे से लेके रात तक तपस्या मुद्रा में बैट कर, मेडिटेशन ध्यान करते रहता था। उस वन में एक अनपढ़ गवार, एक वनवासी उस वनवासी ने एक दिन देखा ये कौन है। उसे पता नहीं था। मेडिटेशन क्या होता है, ध्यान क्या होता है। इसकी कुछ भी उसके पास जानकरी नहीं थी। उसे आश्चर लगा कि ये क्या है, ये कौन व्यक्ती है। और ये सो क्यू रहा है, और इसे सोना है तो लेटता क्यू नहीं। बैठे बैठे क्यू रहा है। वो इंतजार करता है कि कब ये आखे खोले और मैं उससे बात करूँ। उस योगी का सुन्दर रूप उस वनवासी को अकरशित करता है। वो कई बार दिन में आता है बैठता है कई घंटों चला जाता है उसे लगता है कब तो आख खोलेगा परंद योगी मगन है अपनी तबस्या में और एक दिन अचानक वो योगी आख खोलता है सामने वो वनवासी है वो वनवासी पूछता है आप कौन हो, आप क्या कर रहे हो उस योगी को लगता है इसे क्या मैं समझाओं वो अंदर या अंदर वो केवल इतना कहता है मैं प्रार्धना कर रहा हूँ परंद उस वनवासी को संतुष्टता नहीं होती वो रोज आके देख रहा है, यह घंटों घंटों बैठा रहता है और अब तो इसने खाना पीना भी छोड़ रहा है शरीर दुबला होते जा रहा है वनवासी आते ही रहता है और दोनों के बीच में एक दोस्ती सी हो जाती है परंदों योगी फिर भी नहीं बताता क्यों कर क्या रहा है फिर भी वो वनवासी पूछते रहता है मुझे बताओ मैं तुम्हारी मदद करूँगा तुम करते क्या हो वो योगी एक दिन कहता है मैं किसी की खोच कर रहा हूँ वनवासी पूछता है किसकी खोज कर रहे है और खोज अगर कर रहे हो तो तुमें तो तुणना चाहिए उस वेक्ति को तुम एक ही जगा बैठे रहते हो वो योगी मुस्कुराता है कहता है मैं किसी मनुष्य की खोज नहीं कर रहा हूँ मैं भगवान की खोज कर रहा हूँ वनवासी कहता है यह भगवान क्या होता है योगी कहता है तुम नहीं समझोगे छोड़ो फिर भी फिर पूछता है मुझे बताओ मैं तुम्हारी मतद करूँगा क्योंकि अब वो देख नहीं सकता इसकी हालत और वो यह भी सोचता है वो कितना निश्टूर होगा कि उसकी खोज इसे है और वो आ नहीं रहा है तो वनवासी पूछता है मुझे बताओं वो कैसे दिखता है मैं उसको धुण के लाओंगा परंदु योगी जो होता है वो कहता है चलो ठीक है मैं तुमको बता देता हूm और अंदर यांदर सोचता है ये धुण बी ले तो इसको कहां से मिलेगा धुणने दो वो कहता है जिसकी मैं खोज कर रहा हूँ उसका जो सिर है वो सिंग का है उसका शरीर मनुश्यका है वो वनवासी कहता है एसा मैं तो इतने सालों से वन में हूँ ऐसा कोई प्राणी नहीं देखा परन तुम्हें धून कर लाओंगा और वो सन्यासी वो वन्वा से निकल जाता है धूनना चालू करता है जंगल का एक-एक हिस्सा धूनता है एक-एक गुफा ऐसी कोई जगा नहीं छोड़ता है और उसकी ऐसी अवस्ता आ जाती है कि बस अब वो चिलाने लगता है हे नरसिंग, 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 नरसिंग उसकी वो आवाज और प्रकृति की आवाज उसकी वो आवाज उसके रिदह से उठने लगती है और दीरे दीरे वो भी सब को छोड़ने लगता है और फिर लास्ट में तो ऐसी अवस्था आ जाती है बेचेनी हो जाती है उसको बहुत तीवर विरह वेदना जाती है और वो एक ही जगा बैठकर पकारने लगता है हे नरसिंग, हे नरसिंग, हे नरसिंग बक्ति शास्त्र में लिखा है कि उस वनवासी की वो आवाज रिदह से उटने वाली वो आर्थ बुकार तह वेकुंट पहुचती है और भगवान नरसिंग रूप धारन करके उसके सामने प्रगट हो जाते है और जब वो देखता है, अच्छा, ये है वो उसको पकड़ लेता है पेड़ की टहनियों से उसके गले में रसि बानता है और उसको खीच के लेके जाता है अपने मित्र के पास, योगी मित्र के पास और कहता है, देखो मैं ले आया जिसको तुम धूंड रहे थे वो योगी अचानक आख खूलता है तो उसे हाश्चर्य होता है, ये क्या? दाश्टांग दंडवत प्रणाम करता है और कहता है, प्रभू मैं कब से आपको पकार रहा हूं? आप नहीं आएं और इस वन्वासी ने पुकारा तो आप आगए भगवान कहते है जो मुझे सच्चे दिल से पुकारता है संपूर ने कागरता से पुकारता है समग्र समर्पन से पुकारता है तब मैं आता हूं जहां मेरा निश्चल प्रेम उत्पन्न हो जाता है तब मैं आता हूं और उसी समय दिखाया है भगवान उस वन्वासी के सिर पर हाथ रखते है और वो मुक्त हो जाता है और इस योगी से कहते है कि तुम अपनी साधना जारी रखो तुम भी मुक्त होंगे जब संकल्प निश्वार्थ हो सुभ की अव्यक्त वानी दूसरा स्वच्च हो तीसरा स्पष्ट हो चवथा शुब भावना वाला हो और शुब कामना वाला हो पाच वो है स्रेष्ट संकल्प और ऐसा संकल्प यदि होगा तो वो साकार होगा उसमें पाचो ही चीज़े चाहिए शुब भावनाओं से भराओ शुब कामनाओं से भराओ निश्वार्थ हो स्पष्ट हो और कैसा हो स्वच्च हो यदि ऐसा संकल्प हो तो वो स्वैम ही सित्धी को प्राप्त होगा फिर हमें किसी से पूछने की आवशक्ता ने की अब क्या करू और कैसे करू उत्तर स्वैम आएगा तो आज सुवग्य व्यक्तवनिय विचार संकल्प कई सारे शब्द का प्रयोग है मनोबल संकल्प शक्ति साइलेंस पावर कैचिंग पावर कॉंसेंट्रेशन पावर कॉंसेंट्रोलिंग पावर मन की शक्ति अलग-अलग जगा पर अलग-अलग शब्दों के प्रयोग है बाबा ने कहा यह अंतिम सेवा है दलास्ट सबसे पावर्फुल संकल्पो के द्वारा सेवा जैसे टीवी है फोन है वायरलेस है वैसे संकल्पो के द्वारा सेवा होगी और क्या-क्या होगा इस सेवा से पहला मेहनत नहीं लगेगी समय खर्च नहीं होगा संपत्ति पैसा नहीं लगेगा हल्चल नहीं होगी और थकान नहीं होगी वानी की जो सेवा है उसमें हल्चल हो सकती है उसमें थकान हो सकती है पर ये जो सेवा है ये सुक्ष्म सेवा है सबसे पाउरफुल सेवा है परन तो इसके लिए संकल्पों को क्या करना होगा स्वच्छ निस्वार्थ सुपष्ट शुभावनाओं से भरे होगा है क्योंकि भिन्न भिन्न आत्माएं हमारे पास आएगी असंग के सभाव वाली आत्माएं हमारे पास आएगी अलग-अलग सभाव वाली इस मुर्ली में ही बाबा ने का है अचानक मन की एकागरता संकल्पों को मन बुद्धी को एक सेकंड में कागर करो तो समस्या क्या हो जाएगी? समाप्त क्योंकि समस्या आएगी अचानक कोई notice नहीं अचानक कभी भी, आज रात को भी कल सुबह भी, anytime मन को एकागर करो बुद्धी को एकागर करो मन बुद्धी को एकागर करो एक सेकंड में करो concentration power बढ़ेगा संकल्प शक्ती से तो ये पाच चीज़े चाहिए और पाच चीज़ों की आवश्यक्ता नहीं अगर संकल्प शक्ती से सेवा करोगे तो और इस संकल्प शक्ती को क्या क्या करो? बहुत सारे अलग-अलग जगा पर अलग-अलग शब्दा आए है पहला जमा करो क्या करो? संकल्प शक्ती को जमा करो दूसरा बढ़ाओ जो है उसको बढ़ाओ तीसरा उसके महत्व को जानो जब्दा और अटेंशन दो क्या करो इसके उपर? और अटेंशन दो पाच्वा प्रयोक करो यह पाच काम करने हैं संकल्प शक्ती को जमा करना उसको बचाओ उसको जमा करो उसको कार्य में लगाओ प्रयोक करो, एक्स्परिमेंट करो उस पर अटेंशन, उसके महत्व को जानो थाट पावर साइलेंस पावर सारे शब्द जुड़े हुए हैं यह अगर होगा तो कंट्रोलिंग पावर बढ़ेगी यह अगर होगा तो कैचिंग पावर बढ़ेगी यहां बैठे हैं किसी को वहाँ, लंडन में संदेश दिया जा सकता है एक ही स्थान पर बैठे हुए क्योंकि एक कॉंसेप्ट है उसको कहते है यूनिवर्सल माइंड सारे मन एक दूसरे से चुड़े हुए है शिश्य और गुरू जा रहे हैं, जंगल से गुजर रहे हैं अच्चानक शेर के धारने की आवाज आती है शिश्य डर जाता है पूछता है क्या किया जाए गुरू कहता है हमारे पास समय बहुत कम है option one यहीं खड़े रहो भैबीत हो जाओ फिर जो करना है शेर करेगा दूसरा भागो पर हम इतने शक्तिशाली है नहीं physical strength हमारी इतनी नहीं है शेर से जादा तीसरा बैठ जा और भगवान से प्रार्थना करो है प्रभू मेरी रक्षा करो और चवता एक है शिश्य कहता है जल्दी बताओ आप ही बताओ करना क्या है क्योंकि शेर तो एकदम सामने आ गया है और तभी गुरू अपनी दिश्टी को घुमाते है देखते रहते बिना डरे बिना हीले डूले और तब तक शिश्य कापते हुए क्योंकि शेर एकदम ही सामने है यहां बिल्कुल थोड़ी देर के बाद वो शेर नतमस्तक हो कि चला जाते है गुरू शिश्य गुरू से पूछता है आपने किया क्या वो कैसे चला गया गुरू कहते है मैंने अपने मन को केवल एकागर कर दिया इतना एकागर कर दिया इतना एकागर कर दिया और अपने मन को खली कर दिया पुरा विचारों से सभी संकल्पों से फिर मेरे संकल्प और उस शेर के संकल्प एक हो गए इस स्रिष्ट के सारे संकल्प मुझ में समा गए और मेरे अंदर जो भावनाए थी प्रेम की, सदभाव की, अहिंसा की वो सब उस शेर में ट्रंसफर हो गई और वो शेर चला गया That is the power of concentration जब हमें कागर हो जाते है सारे विचार्स थिर हो जाते है हम अपने संकल्पों को ट्रंसफर कर सकते है इसी मुल्य में बाबा ने दो और फाइदे बताये है संकल्प शक्ति के एक प्रत्यक्षता दूसरा बुद्धी का परिवर्तन आत्माओं के बुद्धी का परिवर्तन उनकी बुद्धी परिवर्तन हो जाएगी अभी तक क्या कहते है वहा है बहुत अच्छा है इसरेष्ट है वगरे वगरे कार यह किसका है प्रत्यक्षता जो होगी वो संकल्प शक्ति के आधार पर होगी तुम जाने ही सकोगे एक इस्थान पर बैठे असंग्य आत्माओं की सिवा एक संकल्प प्रोजेक्ट करेंगे वो फैलेगा कुछ दिन पहले वरदान भी आया था जैसे एक प्लेन दूसरे प्लेन को कट करता है डिस्ट्रॉय करता है वैसे विकारी संकल्प उदर से और तुम्हारे संकल उनको खतम करेंगे वर्दान था ना भी कुछ दिनों पहले तो शक्तिशाली संकल स्रेष्ट संकल और इनका क्या करना है प्रयोग छोटे-छोटे संकल वो का प्रयोग उसके लिए best method है छोटी-छोटी प्रतिग्याए छोटे-छोटे वरत ले ले देना और उनको साकार कर देना और छोटी-छोटी जीत हासिल करना वो छोटी-छोटी जीत इखटे करते करते confidence बड़ेगा कि अब बड़ी जीत भी हम जीत सकते हैं बड़ा युद्ध भी जीत सकते हैं छोटी-छोटी जीत छोटे-छोटे संकल और उनको पूर नकरना और सं संकल्ब ऐसे हो प्रतिग्या ऐसी हो जो एकदम कठिन भी ना हो और एकदम सहच भी ना हो थोड़ा effort लगे है थोड़ी मेहनत लगनी चाहिए इतना कठिन भी ना हो कि प्लैट हो गए फिर उसके बाद में संकल्ब करना ही छोड़ दिया तो पहली विधी चोटे-चोटे व्रत चोटे-चोटे संकल्ब भोजन से संबंदित हो सकते है उठने से संबंदित हो सकते है ज्यान चिंतन से संबंदित हो सकते है पढ़ने से संबंदित हो सकते है कुछ सीखने से संबंदित हो सकते है कोई नविंता सिवा में इस मुर्ले में और एक बहुत अच्छा वाक्या आया है, तुमने संकल्पो द्वारा जो याद प्यार भेजा, या रूरियान की, वो बाप दादा तक पहुँची, क्या पहुचा बाप दादा तक? तुमने की हुई रूरियान, किस के द्वारा? संकल्पों के द्वारा, और रूरियान और याद प्यार, मिडियम क्या है? थाट, संकल्प, तो जो संकल्प हम रेज कर रहे हैं, उसकी फ्रिक्वेंसी, उसके वाइबरेशन, उसकी प्यूरिटी को बढ़ाना है, तो चोटे-चोटे संकल्प लेना, और उसको सफल करना, चोटी-चोटी प्रति ज्याये लेना, और उसको साकार करके दिखाना, एकदम चोटी-चोटी होगा, तो तो प्रिदेंस बढ़ेगा फिर, कब लेना, अम्रित वेला, और उस संकल्प को फिर सारे दिन भर नरिश करना, उसका क्या करना? पोशन करना, इसी मुर्ले में और शब्दा आया है, इस मृतिक का, वैसे वो चार स्वरूप जो गिनाय है, उसके लिए कहा है, उसको इमर्च करो, और उसको, और एक शब्द है, क्या करो? उसको इमर्च करो, और कुछ करो, क्या करो? सही है, क्या? स्मृति को क्या करो? दहराओ, correct. उस स्मृति को क्या करो? रिपीट करो, यह दो काम करने है, यह जो स्मृति है, इसको पहले तो इमर्ज रूप में रखो, और उसको दहराओ, तो रुहानी नशा चड़ेगा. Keep on repeating, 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 the power of repetition, the power, repetition is the mother of all learning, दहराओ क्या है? हर शिक्षा का अधार स्थम्भ है, मा है. एक बार पढ़ा, फिर से पढ़ो, दो बार, तीन बार, चार बार, till you committed to the memory. बार, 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 दहराते रहना, दहराते रहना. इसी मुर्ली में एक दूसरी जगा पर कहा है, तुम आए हो इस समय किसलिए मौन भट्टियों के लिए? तो इन भट्टियों की आदत बन जाए. क्या कहा? इन भट्टियों की क्या बन जाए? आदत. इस आदत को इमर्ज करो, तो ये अविनाशी बन जाएगी. ऐसा पूरा वाक्य है एक. किसकी आदत डालनी है? भट्टि करने की आदत. छोटी-छोटी भट्टी, आदे दिन की भट्टी, एक दिन की भट्टी, दो दिन की भट्टी, तीन दिन की भट्टी. किसकी भट्टी? अपनी भट्टी, व्यक्तिकत भट्टी, परसनल भट्टी. किसी को बताने की आवश्चकता ही नहीं है एक है जनरल भटी सब की है चलो और एक है व्यक्तिकत जनरल में प्रोग्राम फिक्स्ट है ये है ये है ये है वो उदर से बना कर दिया हुआ है परसनल जो है इंडियूच्वल जो है सोलो भटी जो है अपने अक्यली की जो भटी है उसमें स्पीकर भी हम ही है और सुनने वाले भी हम ही है श्रोता भी हम ही है गीत गाने वाले भी हम है गीत भी हम है, म्यूजिक भी हम है रूल्स भी हमारे ही है सब कुछ हम ही है भटी की आदत डालो क्या कहा मुर्ली में? भट्टी की आदत डालो ग्यान की गहराई मन का मौन यह दो शब्द है एक जगा पर ग्यान की गहराई मन का मौन ग्यान के तले में जाना और रत्नों को लाना यह रत्न है और आत्माओं में शक्ति अकम है कि गहराई में जाए, और वहाँ से लाए, ये काम तुम करो, और बाटो, ये सब संकलबों के खेल है, योग की गहराई, योग की गहराई, योग की गहराई, मन कम अन, सागर के तले में जाओ और रत्न लाओ याद की गहराई तो संकल्प शक्ति को पुष्ट करना है संकल्प शक्ति का पोशन करना है आदत नई आदते बनानी है इमर्ज करना है, रिपीट करना है तब वो अविनाशी बनेगी तब तक अभिनाशी नहीं बनेगी, अभिनाशी अर्थात स्वरूप, अभिनाशी अर्थात स्वत्व, अभिनाशी अर्थात आटोमेटिक, इसी मुर्ली में और एक जगा कहा है, अगर तुम इस एक सेवा को कर लो, तो यह जो दूसरी दूसरी सेवा है, वानी की, शरीर से, क work on thought level विचार आ रहे है विचार जा रहे है विचार आ रहे है असंग के विचार आते है चले जाते है उसमें से कितने विचार तो क्या होते है व्यर्थ और उसके दो कारण इस मुर्ली में बताए कौन से व्यर्थ के सबसे बड़े दो कारण कौन से है आज संड़े है न? कि यह किसी और दिन की चल रही है सुनी है न सबने? तो कौन से दो कारण है व्यर्थ संकल के? और कि केवल इसी ने कही सारी मुडलिया आइस पर व्यर्थ के दो कारण अपमान और अभिमान अपमानित महसुस हुआ है अहंकार जहां है वहाँ अपमान महसुस होता है जहां अहंकार ही नहीं वहाँ अपमान की महसुसता नहीं है और इसके वज़े से क्या चलता है? तुफान मचता है एक के पिछेक, एक के पिछेक विचार पर विचार, विचार पर विचार नौन स्टॉप विचार, आते ही रहते हैं, आते ही रहते हैं, आते ही रहते हैं, और एक श्रिंकला, एक विशियस साइकल, किसी ने कुछ बोल दिया, बस ट्रिगर, अंदर सारा राव मैटेरियल पहले से तयार है, उसी का तो इंतजार था, बस बोलने की देरी थी, और सारा तुफान, चक्रावती, तुफान, हरीकेन, टॉर्णिडो, और फिर बेचेनी, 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 बहुत सूखी लकड़ी अंदर रखी हुई है, कर्म संसकार पड़े हुए है, सब को क्या कर दो, जला दो, कुवे में पानी है, इसलिए तो बकेट डालने पर आता है, पानी नहीं होगा तो कहां से आएगा, जिसको जो कहना है, बोलना है, बोलना है, अनाश्रव, बुद्धिसम में शब्द है, सारे आस्रव नश्ट हो गए, ऐसा योगी अनास्रव, सारे सिक्रिशन्स ड्राइड अब कोई रहा ही नहीं अंदर, जिससे चिंगारी जले और आग बढ़के, शुद्ध कर दिये सारे विचारों को, संकल्पों को, भावनाओं को, at the lowest, जड़ से उखड़ा है विकारों को, उपर-उपर से सफाई नहीं किये, जड़ से, यह बहुत बड़ा काम है और मेहनत का काम है, पर सबसे बड़ा काम है, तो चोटे-चोटे संकल्प लेना, उनको सफल करना, स्वयम की बट्टी करना, चोटी-चोटी बट्टी, एक गंटे की बट्टी, मिनी बट्टी, दस मिनिट की बट्टी, पाँच मिनिट की बट्टी, एक गंटे की बट्टी, चोटी-चोटी बट्टी, पर करना तो संकल्प शक्ति पावर्फुल होगी तीसरा है लिखना अपने विचारों को लिखना और उनको पढ़ना, रिवाइस करना नए स्थान पर जाना प्रकृती के सानिध्य में जाना तो भी संकल्प शक्ति शाली होते हैं विजुलाइजिशन नए विजुलाइजिशन करना तो भी संकल्प और पावर्फुल होते हैं मूजिक संकल्प पावर्फुल होते हैं दिंचरिया को रिसेट करना क्योंकि हर एक ने अपनी दिंचरिया फिक्स रखी हैं और उसको वो बिलकुल भी टच नहीं करना चाहते है इसको change नहीं करना है that is one thing and second कोई भी नया विचार हम अंदर लेने के लिए तयार नहीं है बढ़ टरवा दिता है नया विचार you don't want to accept मन को खुला रखना है ठीक, ये है हमें नहीं पता पर ये भी विचारधारा हो सकती है it is possible keep the mind open तो मुर्ली में तीन पार्ट है ये एक भाग है मुर्ली का किसका संकल्प, शक्ति का दूसरा भाग तुम कौन हो मुर्ली की शुरुवात स्रिष्टा आत्मा, उची आत्मा, हाइस्ट इन्दकल्पा क्यूँ? अनादी, आदी, मद्य और अंत चारो ही समय पर तुम कैसे थे? सबसे उच अनादी में उसके समीप आदी में तन्मन, धन्जन, संबन, प्राप्तिया मध्य में विदिपुर्वक्त, पूजा और अंत में अंत में अंत में अंत में क्या? पढ़ाई, पालना और श्रीमत अनादी आदी मध्य अंत चारो ही समय तुम स्रिष्ट हो अनादी में उसके नजदी क्यों? परमधाम में अकुमेडेशन कहा है? सिंगल रूम? नेक्स टॉपिक वही है, सबसे पाउरफुल तो वही टॉपिक है, इस पूरी मुर्लिव सबसे समीप, सबसे नजदीक, इसलिए सबसे ऊचा, जो भगवान के समीप है वही से समीपता का संबन्द है, नीचे उत्रे, प्राप्ति संबन्द, कोई धर्मात्मा नहीं है ऐसा, जिसके पास इतना सब कुछ हो और नीचे, मध्यकाल में, विधि पूर्वक, पूछा, और किसी की नहीं होती, धर्मात्मा महत्मा और किसी की भी नहीं और नीचे, संगम पर सर्वत्तम तुम हो, यह चारो ही समय में, तुम स्रिष्ट हो बाबा ने का, इस मृत्य को इमर्ज रखो, इस मृत्य को दहराओ, तो रुहानी नशा रहेगा अनादी, आदी, मद्य, अंद अनादी, आदी, मद्य, अंद अनादी, आदी, मद्य, अंद अनादीकाल, आदीकाल, मद्यकाल, अंदकाल रिपीट, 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 रिपीट दोहराओ, दोहराओ, दोहराओ भीतर, भीतर तो ये पहला पार्ट है मुटली का दूसरा पार्ट माताओं से मुलाकात पाँच बाते हैं वो एक लाइन में आ जाएगी दो माता है जूले पर बैठी हुई है नशे में एक हाथ में फूल है और एक हाथ में ढाल बस इसमें पाँच बाते आ गई सबसे पहली पॉइंट दो माता है कितनी? दो कुटिया है ना कुटिया के पास चुला है ना बस उसको याद करना और वो एक माता को ने दो में से? मैं है साथ में है ठीक है? बाबा ने मुर्ली में पूछा है किट-किट तो नहीं जगड़ा तो नहीं कहावत है ऐसा कहा संसार में कहावत है ये नहीं कहा कि मैं कह रहा हूँ संसार के माते थोप दिया है कि वो लोग कहते हैं ऐसा कि दो माते, दो माता एक साथ नहीं रह सकती है मौन में दो माता है बैठी है परंतु बाबा ने कहा ये परमात्म माता है कौन सी माता है परमात्मा की माता है सिंपल वाली माता है नहीं है ये तो दो माता है कहा बैठी है जूला और जूला कौन सा है खुशी का जूला कौन सा खुशी का वहीं से शुरुवात है वाक्य की खुशी के जूले में जूलने वाली और कैसी है दोनों भी नशे में हैं पर नशा कैसा हो सदा एक्रस सदा हो और एक्रस हो क्यों? क्योंकि भगवान मिला है संसार वालों ने क्या कर दिया था इसलिए बाबा ने क्या कर दिया एक हाथ में क्या है रुहानी गुलाब तुम्हारा चेहरा खिला हुआ निरंतर कैसा हो रुहानी गुलाब और दूसरी हाथ में क्या कहा ढाल इसके लिए क्या कहा है भाईयों बीच में आएगे न भाईयों से पूछा कि इन कोई क्यों आगे रखा वगेरे वगेरे इनके बिना वो नहीं उनके बिना वो नहीं परन्तु हाँ अगर भाई आजाते शुरुवात में और चालू कर देते आत्मा परमात्मा आत्मा परमात्मा बाबा ने क्या खा क्या हो जाता हंगा मा दंडे पढ़ते दंडे गीता जूटी है ऐसे वैसे नया ज्ञान नई बाते नया सिस्टिम नया ज्ञान नई बाते नया सिस्टिम Handle with care इसलिए बेनों को दिया माताओं को दिया महामंडलेश्वर भी कहते हैं यह संस्था कौन चलाती है माताओं, माताओं जिम्मेदार है माताओं निमित्त है तो यह पाँच बाते हैं माताओं के लिए तो अभी पहली बात पर आते हैं वो सबसे इंपोर्टन है दो माताओं तो टॉपिक है एक ही कमरे में विदाओट फाइटिंग कैसे रहे एक हॉल में पंदरा माता है, बीस माता है, दस माता है विदाओट फाइटिंग कैसे रहे तो इसमें आठ पॉइंट्स आपको बताएंगे आप वो याद कर ले, बहुत काम की बात है अच्छा टॉपिक है न यही तो बोला है बाबा ने का, कहावत है, मैं नहीं कह रहा हूँ कहावत है मैंने तो बोला ही नहीं पर पूछ भी लिया चुपचाप से, लड़ती तो नहीं हो खिट-पिट तो नहीं करती हो दोनों काम हो गए लड़ाई पॉइंट नबर वान एग्रिमेंट जब दस लोग रह रहे हैं पहले दिन ही सब मिलके कोई एग्रिमेंट करना चाहिए कोई एक मत पर पहुचना चाहिए एक दूसरे कहां से आये है क्या उनकी होबीज है क्या उनको अच्छा लगता है क्या अच्छा नहीं लगता है किस department में सेवा कर रहे है टाइमिंग क्या है उसको कहते है ground rules established ground rules some agreement आ जाए पहला ही agreement समझ ले अपने आपको एक दूसरों को यह इस department का है उसकी सेवा इतने बज़े से इतने बज़े तक है इसकी सेवा इतने बज़े से इतने बज़े तक है इसको समझना है ताकि हम एक दूसरों को जान सके प्रॉपरली कितने सालों से रह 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 है यह इतने समय से सेवा कर रहे है परंतु जाने का समय आता है तो भी पता नहीं वो कहां से है और वो कौन है तो फिर्स टेप living together without fighting एक agreement एक ground rule बना के रखना है दूसरा respect each other's boundaries personal boundaries हर एक व्यक्ति की अपनी एक personal life है उसको respect करना है परसनल बाउंडरी को cross नहीं करना है कहां गयते अच्छा क्यू गयते तुमको क्या करना है वो कहां गया था और क्या क्या हो रहा है बताओ किसका फोन था क्या कह रहा था क्यों इतना जोर जोर से बाते कर रहे थे हर व्यक्ति की एक personal life है उसमें interfere नहीं करना है जब एक साथ रह रहे है चाहे घरों में चाहे मदुबन में सेवाधारी बन के आ रहे है तब या permanent यहां रह रहे है तो भी या कहीं पर भी hostel में या जो भी जहां पर भी है respect each other's personal boundaries उसको cross नहीं करना है क्योंकि किसके जीवन में क्या चल रहा है हमें पता नहीं वो कितना भी बताए तो भी कितना बता पाएगा तीसरा cleanliness क्या maintain रखना है cleanliness चार लोग रहते हैं बातरूम से निकलो तो वो clean रहना चाहिए अंदर से नहीं तो अपना सामान आदा किसी और के बेट पर socks इदर shawl उधर कपडे उधर गीले कपड़ा, गीला टॉवल दूसरों के बेट पर अपने बेट पर नहीं दूसरों के बेट पर cleanliness अगला, clear communication clear communication कमरे वाला, कुछ हो गया, या कुछ हो गया, पानी गुज गया नीचे से, या बारिशी आ गई, या और कुछ, हमको रूम तो मिला है, बेट तो मिला है और एकदम कोने वाला बात्रूम के पास वाला, या जगा कम है, कुछ न कुछ है, there is some problem, या अचानक construction ही चालू हो गया है, दो लोड रही है, और खासिया चालू, चीक, एक माता आई थी, वो कहती थी, उसको पूछो क्या तकलिफ है, वो कहती थी कि खास, चीक है आती है, अच्छा, कब उने अमरित वेला, फिर हमने पूछा कितने बजे, उसने का साड़े तीन बजे, उसने का हाँ, और कितने बजे तक, पंद्रा मिनिट तक, और फिर बंद, उने बंद, अच्छी चीक है आपकी तक, चली कहीं, वो माता शायर इदर ही, इत्थी पंड़ बहुन वाली, अच्छा, फिक्स, टाइम टेबल है, चीको का भी, कॉम्प्रमाईज, क्या करना पड़ेगा, साथ में रहते हैं तो, एक को तो, जुखना पड़ेगा, दो महीला आए, बस में बैठी, बस में है, और एक सीट एक ही खाली है, और दोनों जगड रही है, कंड़क्टर ने कहा, जिसकी उमर बड़ी है, वो बैठ जाओ, लास्ट तक दोनों खड़ी रही, कॉम्प्रमाईज, तो पहला बताया, एक्रिमेंट, एंट्री करते ही, दो लोग साथ में हैं, पहले से ही समझ लो, कि तुमारी डूटी क्या है, मेरी डूटी क्या है, टाइमिंग क्या है, कैसा है, वो सब बाते हैं, हमारी वज़े से दूसरा डिस्टर्ब ना हो, ये रक्ष रखना है, सुक दो, सुक लो, दुआए दो, दुआए लो, बड़ी-बड़ी मुरली आए इसके उपर, दूसरा बताया, टू, दूसरा पॉइंट, ए फॉर एग्रिमेंट, ब फॉर बाउंडरीज, पर्सनल बाउंडरीज को क्रॉस नहीं करना है, पर्सनल लाइफ में इंटर्फियर नहीं करना है, हाँ अगर वो कोई पूछे, उसको चाहिए एक सॉलूशन, तो हम बता सकते हैं पर जबरदस्ती सॉलूशन नहीं देने हैं, जब कोई पूछता है कि मैं क्या करूँ, तो बताओ, वो पूछी नहीं रहा है, और हमारी आदत क्या है, उसको बताने की, और फिर हम ये दुखी है कि ये सुनते आ नहीं है, और मावाव इसलिए तो दुखी है, कि वो पर इन से आई है नहीं तो कभी नहीं सुनेंगे, नहीं रहा है, तीसरा, ख्लीनलिनेस, बातरूमें गया बाहर ली लहरा रहे हैं आपर, बेसिंथर, बातरूमें गया वीचारा वो सो रहा है, थक्कार कर आया है अभी, ड्यूटी से और नल चालू जोड से, बकेट पर, आवाजे, या बरतनों की आवाजे, अगला, clear communications, उसे पूछ लो, बैठो उसके साथ, discuss करो, क्या problem है, clear cut communication, आधा अधूरा communication होता है, उससे कितनी problems होती है लोगों को, संबंद तूट जाते हैं, बिना बोले, वो emojis होते हैं न वाटसेप पे, घुस्से वाला, बस उतना दिखा दो, break up, ना काफी है, किसी ने अपनी कोई फोटो भेजी, कि देखो मैं यहाँ जाके आया, जाके आई, ऐसे कर दो बस, खतम, अगला, compromise, compromise के लिए हिंदी शब्द किया है, समझोता, समझोता करना है, जुकना पड़ेगा, सिक-सिक, जुक-जुक, मर-मर, अगला, डिजिटल इटिकेट्स, वो विचारा, अमरित मेरा उसको करना है, दो बजे, धाई बजे, हमारी फोन पर बात ही पूरी नहीं होती ग्यारा बजे तक, चाचा जी से, मामा जी से, अभी पहुची हूँ मदुबन, पूरा डिटेल बता रहे है, ट्रैवल में कौन-कौन मिला, क्या-क्या खाया, नाश्ता किया कि नहीं, मदुबन में क्या भोजन था, फूल डिटेल, उधर वालों को, और पिंटू ने चाई पी ली कि नहीं, खाना खा लिया कि नहीं, सारा, उधर की पूरी न्यूस, इधर की पूरी न्यूस, उधर, उधर की पूरी न्यूस, इधर, हमारी फोन की आवाज से किसी को डिस्टर्ब ना हो डिजिटल एटिकेट्स, मोबाईल एटिकेट्स साइलेंट करो जोर से आवाज करना खिड़किया जोर से बंद करना दरवाजा, एंट्री इतने जोर से करते हैं कि बात मत पूछो योग के लिए बैठते हैं सोफा पे तो भूकम भी हिल जाते हैं सारे हिल जाते हैं बाजुबाजुआ कुट्यां में गुषते हैं योग करने के लिए पॉलितिन अंदर लेकर और उसकी आवाज है फिर निकाहने के डाइरी और उसके पेज की पल्टाने की आवाज है फिर पेन को खोलने की आवाज है और बाबा को खत्र दिल की दवाज से कलम डुबो कर बाबा तुझे मैं खत लिखता हूँ लोग सुच रहे जल्दी लिखो और निकलो शौल लेके जाते हैं जो दोई नहीं है एक मैने से कुटिया में बैठते ही बाकी सब सुक्ष्वतम से धड़ा धड़ नीचे गिरते है ऐसी बद्बू मोजो की और शौल की अरली चालू है, क्लास चालू है अभी साड़े साथ बजे नहीं है पांच मिनिट है तो उदर से निकलता है शिव की याद रहेगी तब फिर उदर से आता है शिव की याद रहेगी तब फिर इदर से आता है एक शिव की याद इदर से एक मोबाईल, उदर से एक और फिर बड़ा वाला शिव की याद रहेगी तब इदर से आता है तब तक 4-5 शिव की याद तो आई जाता है इदर उदर से यहां आते हो तो traffic control off कर दो mobile से traffic control app uninstalled, यहां automatic traffic control बचता है, अपने mobile में रखने की जरुवत नहीं है और दूसरे भी डिस्टर्ब होते रहते है digital educates कमरे में रह रह रहे हो तो हमारे आवाज से दूसरा डिस्टर्ब ना हो अगला E कमरे से थोड़ा भार भी रहा करो क्योंकि लोगों को space चाहिए रहती है आपस में spend some time out of your room ऐसा बताया जाता है क्योंकि लोगों को थोड़ी privacy चाहिए रहती है यह हमेशा बेढ़ी ही रहते कमरे में थोड़ा तो बाहर ही नहीं निकलते तो थोड़ा अगर थोड़ा भाब लोगों को चाहिए privacy तो निकल जाओ थोड़ा spend time outside और last F fight avoidance लक्ष रखना है कि जगड़ा ना हो उसके लिए जो करना है करो पर जगड़ा नहीं होना चाहिए तो इस मुरली को ऐसे याद रखेंगे बस दो माता हो कि आधार पर मुरली याद रख लो पूरी दो माता है दो माता है कहाँ बेठी है जूले में जूला अर्थात खुशी का जूला कैसी है क्वान सा नशा है रूहानी नशा एक हाथ में क्या है रूहानी गुलाब अर्थात सदाखुश हर्शित चेरा दूसरे हाथ में है ढाल भाईयों के साथ चलने वाली और क्या कर रही है, रूहानी नशा किसका है, चार स्वरूबो का, अनादी, आदी, मद्य, अंत, चारो ही क्या है, स्रेश्ट, इसलिए रूहानी नशा, और नशा कैसा है, इमर्ज है, और जूले में बैठे-बैठे क्या कर रही है, स्रेश्ट संकल, कैसे संकल, स्रेश्ट संकल निस्वार्त संकल, स्वच्छ, स्पष्ट, शुब भावना, शुब कामना वाले संकल, जिसकी वज़े से क्या-क्या हो रहा है? मेहनत नहीं, समय बच रहा है, पैसे बच रहा है, और क्या बच रहा है? ठकान नहीं है, और हल्चल नहीं है, संकल्पो के तरफ attention, संकल्पो के महत वो को जानना, संकल्पो का प्रयोग करना संकल्पो को बढ़ाना संकल्पो को जमा करना और जो संकल्प कर रहे है याद प्यार और रूरियान के वो बाप तक पहुँच रहे है, फिर ये चिंता भी नहीं लास्ट, कल क्या होगा और कैसे होगा, ये भी कहा तो ऐसे ऐसी माताओ को परमात्म माताओ को बीस माताओ के साथ रहने वाली बिना जगडे के रहने वाली माताओ को ऐसे सर्वखजानों के अधिकारी आतमाओ को ऐसे स्रिष्ट संकल्पों के अधिकारी आतमाओ को ऐसे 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 विधी से सिद्धी ये भी कहा है कल्यान के चमतकार दिखाने वाली आतमाओं को ये पॉइंट रहे गया था कल्यान के चमतकार दिखाने वाली आतमाओं को ऐसे याद की गहराई और मन का मौन में रखने वाली आतमाओं को ऐसे ऐसे चोड़ी चोड़ी बातों का संकल्प करना और उन्हें सिद्ध करना ऐसे अनादी आदी मध्य अंतमे स्रेष्ट ऐसे सहज योगी सो रयोगी आतमाओं को ऐसे निस्वार्थ, स्वच्छ, स्पष्ट, संकल्प उत्पन्न करने वाली आतमाओं को ऐसे ज्ञान रतन बाटने वाली आतमाओ को, ऐसे दिल से सेवा करने वाली आतमाओ को, ऐसे willpower वाली आतमाओ को, यह भी कहा है बर्दान में willpower, यह भी एक पावर है, silence power, willpower, controlling power catching power, catching power, concentration power, silence power वो है, science की power, यह है silence की power ऐसे मन और गुद्धी पर कंट्रोल रखने वाली आतमाओ को कंट्रोलिंग पावर वाली आतमाओ को ऐसे स्मृति को दहराने वाले और स्मृति को इमर्ज रखने वाली आतमाओ को और रूहानी नशे में रहने वाली आतमाओ को ऐसे ऐसे रुहानी गुलाब ऐसे धाल ऐसे ऐसे चोटी-चोटी मौन बटी है करने वाली आत्माओं को मौन बटी और धेर सारे स्वमान वाली आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार गुड नाइट और नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड नाइट और अमस्ते हम श्यांत